Hey students, welcome back to my channel Bansal Biology. कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया था कि आपका जो यूजीसी का नोटिफिकेशन है वो आने वाला है। तो यूजीसी का जो नोटिफिकेशन है 2024 के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं कि वो आ चुका है। 2024 यूजीसी के लिए एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज हो चुका है और वो रिलीज हुआ था कल, यानी कि 20 अप्रैल को रिलीज हुआ था। और जो यूजीसी का एग्जाम है वो भी अनाउंस कर दिया गया है, 16 जून को है। और जो हमारा एप्लीकेशन फॉर्म है इन लोगों का वो ओपन होगा 20 अप्रैल से 10 मई तक। तो ये सारी बातें तो हो गई जून के लिए। अब प्रश्न ये आता है कि यूजीसी जून तो अनाउंस हो चुका है, पर CSIR का एग्जाम कब होगा, मेन बात हमारे लिए वो है। तो अगर हम प्रीवियस एनालिसिस के हिसाब से देखें, या आप देख सकते हो यूजीसी का दिसंबर 2023 का बुलेटिन है। अगर इस बुलेटिन के हिसाब से हम देखें तो यूजीसी का एग्जाम दिसंबर में हुआ था, 6 दिसंबर से लेके 23 दिसंबर तक हुआ था। और हमारा जो CSIR का एग्ज़ाम था दिसंबर वाला वो भी हुआ था उसी के आसपास 26, 27, 28 दिसंबर को हुआ था। यानी कि जैसे ही यूजीसी के एग्ज़ाम खत्म हुए थे वैसे ही CSIR के एग्ज़ाम शुरू हो गए थे। सिमिलरली यहाँ पर अगर हम देखें तो पिछली बार ये हुआ था कि जो यूजीसी का पोर्टल था वो ओपन हुआ था 30 सितंबर से लेके 28 अक्टूबर तक। और जैसे ही यूजीसी का पोर्टल बंद हुआ था CSIR का पोर्टल शुरू हो गया था 1 नवंबर से लेके 30 नवंबर तक। तो इससे हम ये उम्मीद लगा सकते हैं कि इस बार जो ये पोर्टल है इनका यूजीसी का वो 10 मई तक ओपन हो रहा है। तो 10 मई के तुरंत बाद यानी कि तुरंत आसपास हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि CSIR का जो पोर्टल है वो ओपन हो जाएगा। यानी कि आप उम्मीद लगा सकते हैं सेकेंड वीक ऑफ मई के आसपास हमारे जो फॉर्म्स है वो आ जाने चाहिए। इनका जो एग्ज़ाम है वो 16 जून को है, तो हमारा एग्ज़ाम हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं इसके नेक्स्ट वीक में हो जाएगा या फिर जून एंड तक तो हो ही जाएगा। तो इस हिसाब से अभी आप ये लगा के चलिए कि आपके पास पूरा 2 मंथ्स का प्लान आपका रेडी होना चाहिए। अब आप 2 मंथ्स को टारगेट कर सकते हो CSIR के लिए। अपनी जो भी अब आप प्रिपरेशन बना रहे हो, स्ट्रैटेजी बना रहे हो, वो आप 2 महीने के हिसाब से बना के चलिए, क्योंकि फॉर्म जो है वो झटझट आएगा, फटफट आएगा। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मई में आ गया तो मई में आएगा तो कितना ही टाइम बचेगा। तो इससे अच्छा है कि अब आप पहले से ही अपनी प्लानिंग अच्छे से करके रखिए, 2 महीने के टारगेट रखिए कि 2 महीने में आपका एग्जाम है, ये सोच के रखिए। आज 21 अप्रैल है तो आप ये समझ सकते हैं कि 21 जून के आसपास जो है वो आपका एग्जाम कंडक्ट कर लिया जाएगा। सो उस हिसाब से आप अपनी पूरा टारगेट बना के रखिए। और अगर आपको हमारे साथ Bansal Biology पे पढ़ना है तो आप हमारा सेलुलर बैच ज्वाइन कर सकते हैं, 2-3 महीने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं और हमारे साथ आके प्रिपेयर कर सकते हैं। जो भी आपकी यूनिट्स बची है वो सारी आप देख सकते हो, वो सब आप पढ़ सकते हो। सो आप हमारे साथ ज्वाइन कर लो। और अब ये जो टारगेट है वो बना लो कि आपके पास 2-3 महीने का टारगेट है, उस हिसाब से फिलहाल तो 2 ही महीने रखो कि 2 महीने के आसपास का आपके पास टारगेट है, उस हिसाब से आप प्रिपरेशन कर लो। Wish you all the very best guys. Take care of yourself. Bye bye.